एक्स्प्लोर इंडिया विद विकास में आपका स्वागत है आज हम ऊटी के से घुमने जाएं इस पर विस्तार से चर्चा करेंगे खुबसूरत नेलगीरी की पाड़ियों के बीच इस्तित ऊटी अर्थात उदग मंडलम दक्षिन भारती राज तमिल नाड़ो का एक वर्ल्ड फेमस हिलिस्टेशन है उटी की प्राकर्तिक सुंदर्ता का आनल लेने के लिए देश नहीं अपिति विदेशी परिटक भी भारी संख्या में प्रतिवर्श यहां आते हैं खासकर गर्मियों के महीनों में तो उटी परिटकों से पूरी तरह भरा रहता है आप उटी में प्रकर्ति की अद्भूत खुबसूरती का आनल ले सकते हैं यदि आपने उटी घुमने का प्लान बनाया है तो आपके मन में सबसे पहला सवाल यह उत्पन होता है कि उटी किस समय घुमने जाना चाहिए तो इसका जवाब यह है कि आप पूरे साल में कभी भी उटी जा सकते हैं परंतु अपरेल से जून और सितमबर से नवंबर के बीच उटी घुमने का सबसे आइडियल टाइम माना जाता है क्योंकि इन महिनों में उटी का तापमान लगबग 20 डिग्री सेल्सिस रहता है और उटी घुमने में मोसम समद्धी कोई परिशानी नहीं आती है जुलाई तथा अगस्त में यहां बहुत भारी बारिश होती है जिसके कारण परिटक जुलाई तथा अगस्त में यहां कम आते हैं आपने यह तो तै कर लिया कि आपको उटी कप जाना है अब आपके सामने यह सवाल उत्पन होता है कि उटी कैसे पहुँचे तो इसका जवाब है कि उटी जाने के लिए हवाई जहाज ट्रेन और बस आदी के कई विकलप उपलब्ध हैं आप अपनी सुईधा के अनुसार क कई सारी लगजरी बसे चलती हैं इसके लिए आपको अपने घरनगर से सबसे पहले बैंगलोर चन्नई अत्वा मेसुराधी जगह आना होगा क्योंकि दिल्ली मुंबई आदी शहरों से उटी के लिए सीधी बस से वाउपलब्ध नहीं है जैसे यदि आप बैंगलोर उटी की दूरी 310 किलोमेटर है यह बसें आपको अरली मॉर्लिंग उटी बस इस्टेंट पर छोड़ देंगी जहां से आप आटो रिक्षा अत्वा केप करके अपनी होटल में आराम से पहुँच सकते हैं गोर्तलभे की उटी में कोई हवाई अड़ा अर्थात एयरपोर्ट नहीं है उटी का सबसे निकट्तम हवाई अड़ा कोयमबटूर एयरपोर्ट है जो की उटी से लगबग 50 किलोमेटर दूर है एर इंडिया इंडियो और स्पैस जेट जैसी एरलाइन्स की नई दिल्ली अड़ाई शहरों से कोयमबटूर तक प्रती दिन कई फ्लाइट आती हैं विदोश्वो से आने वाले परिटक बेंगलोर के इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर उतर कर वहां से बस द्वारा ऊटी आते हैं ऊटी के लिए कोयमबटूर एयरपोर्ट तथा बेंगलोर इंटरनेश टेक्सी द्वारा पहुंचने में केवल तीन घंटे लगते हैं तथा कोयमबटूर से ऊटी तक का टेक्सी का किराया पंदरा सो रुपे के लगबख होता है नीलगिरी माउंटेन रेलवे अर्थात ऊटी टॉय ट्रेन में कम से कम एक बार यात्रा करना हर भारती का सपना होता है यह टॉय ट्रेन मेट्टू पालियम नामक स्टेशन से ऊटी तक चलती है यह ट्रेन नीलगिरी पहाडों खुबसूरा जंगलों तता भहुत सारी सुरंगा से गुजरती है उटी टॉय ट्रेन 46 किलोमेटर के खुपसूरा ट्रेक पर चलती है इसमें कोई दोमत नहीं है कि इस टॉय ट्रेन की सवारी आपके परिवार तथा आपके बच्चों को जीवन भर याद रहेगी हमारी भी आपको यही सला है कि आप टॉय ट्रेन से ही उटी जाईएगा यहाँ टॉय ट्रेन मेट्टू पालियम नामक स्टेशन से सुबह 7 बच कर 10 मिनट पर चलती है तथा 12 बजे उटी पहुँचती है यह टॉय ट्रेन केवल 46 किलोमेटर की दूरी लगबग 5 घंटे में तय करती है यह भी याद रखें कि इस टॉय ट्रेन का टिकिट आपको अपनी यात्रा के एक मेहने पहले ही आनलाइन बुक कराना होगा क्योंकि हर कोई इस ट्रेन में बेटना चाहता है तता इस ट्रेन के टिकिट की बहुत मारा मारी होती है यदि आप यह सोच रहे हैं कि मेट्टू पालियम नामक स्टेशन पर पहुँचने के बाद टिकिट काउंटर से टिकिट ले लेंगे तो आप बहुत बड़ी मुश्किल में पढ़ सकते हैं क्योंकि यदि टिकिट नहीं मिला तो पूरी यात्रा का प्लान अस्तवेस्त हो जाएगा इसलिए हमारी सला है कि यदि आप इस ट्रेन से उटी जाना चाहते हैं तो पहले से ही आनलाइन टिकिट बुक करा लीजिएगा अब हम बात करते हैं कि मेट्टू पालियम नामा के रेलवे स्टेशन पर केसे पहुँचा जाए मेट्टू पालियम नामा के स्टेशन पर पहुँचने के लिए आप बैंगलोर, चेन्ने यात्वा मेसुरादी रेलवे स्टेशन से ट्रेन पकड़ सकते हैं जैसे यदि आप बेंगलोर से मेट्टू पालियम नामक स्टेशन तक जाने के लिए ट्रेन में बेटना चाहते हैं, तो बेंगलोर से मेट्टू पालियम तक के लिए 4-5 ट्रेने रात में 9 बजे से 10 बजे के बीच चलती हैं, जो आपको सुबह 7 बजे के पहले अर्थात मेट् train late हो गई तो toy train दो छूड़ जाएगी ऐसा नहीं होगा क्योंकि toy train में बेटने वाली सारी सारी इनी train से आती है तो जब तक यह trainane mad to polyam railway station पर नहीं पहुंच जाती है तब तक toy train mad to polyam railway station नहीं छोड़ती है यह toy train बहुत धीमिगगाती से चलती है तता कई जगे रुकती रुकती जाती है तो आप ट्रेन से उतर कर सेलफी तता मन महोग प्रकरती का आनन भी ले सकते हैं चुकि इस ट्रेन की खिड़ियां बहुत बड़ी-बड़ी होती हैं तो आपको ट्रेन के भीतर से ही आसपास की सुन्दरता मंत्र मुग्द कर देगी लगभग 12 बजे ट्रेन से उतरी रेल्वे स्टेशन पर उतरने के बाद आप टेक्सी, रिक्षा अत्वा केप से अपने होटल के रिए प्रस्थान करें आप होटल ऑनलाइन ही बुक करें क्योंकि उतरी पहुंचने के बाद यदि आप होटल की खोजबिन करेंगे तो होटल भ अपने ही रेस्टोरेंट में लंच कर ले लंच करने के बाद आप हाफ डे के लिए टेक्सी आटो रिक्षा बुक कर ले जिससे आप उटी शहर में इस्थित लोकल अट्रेक्शन्स एक्स्प्लोर करने के लिए निकल जाएं उटी में सबसे पहले आप गवर्मेंट बोटेनिकल गार्डन देखने जाएं गवर्मेंट बोटेनिकल गार्डन उटी बस इस्टेंट से के अवल धाई किलमेटर दूर है उटी का बोटेनिकल गार्डन 22 हेक्टर के विशाल शेतर में फेला फूलों और पेडों की 650 से अध प्री आकर्शन फॉसिल ट्री ट्रंग है जो लगबग 20 मिलियन वर्ष पुराना बताया जाता है इस गार्डन को अच्छे से एक्स्प्लोर करने में आपको कम से कम दो गंटे का समय लगेगा अगर आप उटी घुमने गए हैं और आपने यह गार्डन नहीं देखा तो आपकी उटी ट्रिप अदूरी ही कही जाएगी बोटनिकल गार्डन देखने के बाद आप रोज गार्डन देखने जाएं रोज गार्डन उटी बसिस्टंट से केवल 2 किलोमेटर दूर है रोज गार्डन तथा बोटनिकल गार्डन के बीच की दूरी भी लगबग 2 किलोमेटर ही है उटी का रोज गार्डन फोटोग्राफी तथा सेलफी के शोकिनों के लिए किसी जन्नत से कम नहीं है रोज गार्डन 4 हेक्टेर शेत्र में फेला हुआ है इसमें 20 हजार साधिक किस्म के गुलाब के पोदे लगे हुए है इस गार्डन को एक्स्प्लोर करने में आपको लगबग एक घंटे का समय लगेगा इसके बाद आप उटी लेक देखने जाए वर्ष 825 में नेर्मी थी है जील धाई किलोमेटर लंबी है और नीलगीरी पाड़ियों के बीच में इस्ती थे यह जील उटी बस इस्टेंड से के वर्ड डेल किलोमेटर दूर है उटी जील में आप पेडल बोटिंग कर सकते हैं अपनी पूरी शाम आप इस जील के किनारे बिताएं इसमें कोई दोमत नहीं है कि इस जील के किनारे बिताएं गई यह शाम आपको हमेशा याद रहेगी आपको जानकर खुशी होगी कि सलमान खान तता भागिशरी की फिल्म मैंने प्यार किया के फेमस सौंग दिल दिवाना बिन सजना के माने ना कि पूरी शूटिंग इसी जील के आसपास हुई थी इस जील के चारो और दुकाने भी हैं जहां से आप हेंडी क्राफ्ट आइटम भी खरीच सकते हैं आप उटी जील के पास ही स्थित किसी रेस्टोरनेंड में डिनर कर लें तदा वापस अपनी होटल में जाकर रेस्ट करें इस प्रकार खूपसुरत ऊटी में आपका पहला दिन समाप्त होता है अगले दिन अर्था दूसरे दिन सुभ़ आप ब्रेक्फास्ट करके अपनी होटल से लोकल साइट सींग के लिए पूरे दिन के लिए टेक्सी या रिक्षा करके सबसे पहले मुरुगन मंदिर देखने जाएं भगवान मुरुगन को समर्पित मुरुगन मंदिर ऊटी की ल का पहड़ी परिस्तित है यह मंदिर ऊटी के बस स्टेंड से केवल तीन किलोमेटर दूर है तता यहां तक पहुँचने में आपको केवल दस मिनट लगेंगे इस मंदिर में भगवान गणिश, भगवान शिव माता पार्वती, भगवान मुरुगन अर्थात कार्थिके और नवगरह की मूर्ति स्थापित है नीलगीरी परवत श्रंखलाव की एलका पहड़ी परिस्तित है मंदिर तता इसके आसपास की प्राकरतिक सुन्दरता आपका मन मोलेगी यदि आप उटी घुमने आए हैं तो इस मंदिर को देखने जरू जाएं अदभूत प्राकरतिक सुन्दरता से घिरा एसा भगवान मुरुगन का मंदिर देश में आपको कहीं भी देखने को नहीं मिलेगा इस मंदिर में दर्शन करने तता आसपास घुमने में आपको एक घंटे का समय लगेगा यह मंदिर इस चर्च के अंदर का तापमान हमेशा ठंडा रहता है यह चर्च सुभए के 10 बज़े से दोपर के 1 बज़े तक और दोपर के 3 बज़े से शाम के 5 बज़े तक खुला रहता है इसके बाद आप उटी का स्टोन हाउस देखने जाएं वर्ष 1822 में जान सुलीवन द्वारा बनवाया गया यह हाउस उटी का पहला बंगला था अब यह उटी का सरकारी संग्रहाला है यह स्टोन हाउस उटी बसिस्टन से केवल 3 किलोमेटर दूर है इस स्टोन हाउस को दे उटी के बसिस्टन से केवल 4 किलोमेटर दूर है वर्ष 1844 में बना फ़र्न हिल पेलेस मेसूर के महराजा का ग्रिश्मकालीन बंगला था इस महल की भवविता आपको मंत्र मुख्द कर देगी इसके बाद आप पास ही में किसी रेस्टोन में लंच कर लीजेगा इसके बाद आप डोडा बेटा पीक देखने जाएं 8606 फीट की उचाई पर इस दोडा बेटा पीक दक्षिन भारत का सबसे उचा स्थान है यह पीक उटी बस से लगबग 9 किलोमेटर दूर है तता यहां तक पहुँचने में आपको 20 मिनट का समय लगेगा आप यहां से नीलगीरी के लभावने द्रश देख सकते हैं चोटी का शिष आपको मंत्र मुगद कर देगा डोडा बेटा पीक पर एक दूरबिन घर अर्था टेलिसकोप हाउस है जिसमें दो दूरबिन लगी है जो इस पीक के आसपास का मनोरम द्रश आपको दिखाएंग यहां पर आप चाई की पत्तियों से चाई बनानी की पूरी प्रक्रिया देख सकते हैं सेकड़ों तरह की चाई टेस्ट कर सकते हैं चाई खरीद भी सकते हैं टी एस्टेट सुबह 6 बचे से शाम को 6 बच तक खुला रहता है टी एस्टेट देखने के बाद आप अपने होट से पूरे दिन के लिए टेक्सी कर लें जो लगबग 2,000 रुपय में बुख हो जाएगी अब आप इस टेक्सी से ऊटी से लगबग 13 किलमेटर दूर ऊटी मेसूर रोड पर इस्थित कलहटी जहरना देखने जाए यह जहरना केवल ऊटी ही नहीं अभी तु देश के 10 सबसे इस जहरने को देखने प्रती दिन हजारों टूरिस्ट आते हैं यहां माना जाता है कि हिंदू संत अगस्त कभी यहां रहा करते थे इस जहरने को देखने के बाद आपका वापस जाने का मनी नहीं करेगा आप इस जहरने के बहते हुए पानी से बाहर ही नहीं निकलना चाहे कलटी जर्ना देखने के बाद आप उटी में सुर रोड पर ही स्थित पैकारा वाटरफाल देखने जा सकते हैं यह जर्ना उटी से लगबग 20 किलमेटर दूर है यहां जर्ने के पास ही रेस्टोरेंट भी है जहां आप जर्ने को देखते हुए लंच का आनंद ले सकते हैं इसके बाद आप साइलेंट वेली में स्थित एमरान लेक तथा अवलांचे लेक देखने जाएं यहां दोनों लेक पास पास इस्थित हैं तथा इनकी दूरी उटी बस से 18 से 21 किलमेटर के बीच है तथा यहां तक पहुँचने में 40 से 45 मिनट का समय लगता है लेक से वापस लोटते समय आप वेक्स म्यूजियम देखने जाएं यहां वेक्स म्यूजियम ऊटी के बस स्टेंड से केवल 3 किलमेटर दूर है यहां पर मोम से बनी प्रतिस्थित हस्तियों की मूर्थियां देखने को मिलेंगी यहां वेक्स म्यूजियम मेडम तुसात के व अगले दिन अर्था चोथे दिन आप सुबह उटकर तयार हो जाएं, होटल में ब्रेकफास्ट करने के बाद आप होटल के रिसेप्शन से पूरे दिन के लिए टेक्सी कर लें, जो लगबग 2,000 रुपे में बुख हो जाएगी, अब आप उटी से 42 किलोमेटर दूर इस्तित निडल रॉक व्यू पाइंट देखने जाएगा, यहाँ पर आपको लगबग 1 किलोमेटर ट्रेकिंग करते हुए जाना होगा, क्योंकि यहाँ तक वहाँ नहीं पहुंच सकते हैं, जिस जगह आप अपनी गाड़ी पार्क करेंगे, वहाँ से आपको पेदल पेदल निडल तो ऐसे लगेगा कि आप एवरेस्ट शिखर पर पहुंच गये हैं, इस जगह पर आप बादलो को अपने हातों से सपर्श कर सकते हैं, यदि आपके साथ 5 साल से कम उमर के छोटे बच्चे तथा बुजुर्ग लोग हैं, तो आप इस पाइंट को देखना अवाइड भी कर स समय लगेगा, यहाँ पर आप जीप या बस में बेटकर टाइगर देख सकते हैं, तता जंगल में हादी की सवारी का आनंद ले सकते हैं, इसके बाद आप मुदु मलाई टाइगर रिजरू में जो रिजॉर्ट्स हैं, वहाँ के रेस्टोरेंट में लंच कर लें, यहाँ प बस सफारी को प्रात्मिकता दे, जो 1.500 रुपय में हो जाएगी, आप मुदु मलाई टाइगर रिजरू देखने के बाद वापस उटी के लिए निकल जाएं, वापस लोडते समय रास्ते में चॉकलेट म्यूजियम ज़रूर देखिएगा, चॉकलेट म्यूजियम सुभर 9 बज़े से शाम को 7 बज़ तक खुला रहता है, यदि आप उटी घुमने आये हैं और आपके सांथ बच्चे हैं तो आपको चॉकलेट म्यूजियम देखने जरूर जाना चाहिए, चॉकलेट म्यूजियम उटी बस धंड से केवल 5 किलमेटर दूर है, यहां आपको तदा अलग तरह की हजारों तरह की चॉकलेट टेस्ट करने को मिलेंगी, आप यहां अलग अलग तेस्ट और वरियाटी की चॉकलेट बनाना भी सिख सकते हैं, आप यहां से घर ले जाने के लिए चॉकलेट खरीद भी सकते हैं, चॉकलेट म्यूजियम की इंट्री फीज केवल 20 तथा एंट्री की समय एक बड़ी सी चॉकलेट फ्री में खाने को भी मिलती है, आप एक बाट नोट कर लें कि इस चॉकलेट म्यूजियम से आपको अपने बच्चों को बाहर निकालने में पसीना आ जाएगा, इसके बाद आप अपनी होटल में जाकर डिनर करें तथा रेस लगेगा, यदि आप टेक्सी से यहां आएंगे तो टेक्सी का किराय लगबग 1000 रुपे लगेगा, आप उटी से कुनूर हेरिटेज ट्रेन से भी जा सकते हैं, उटी से कुनूर के लिए 4 हेरिटेज ट्रेन चलती हैं, पहली ट्रेन सुबस सवा 9 बजे, दूसरी दो पर सव गंटे में पहुंच जाती है, आप पहली ट्रेन जो सुबस सवा 9 बजे उटी से कुनूर के लिए निकलती है, उसमें बेठिएगा, यहां आपको साड़े-दस बजे कुनूर ड्राप कर देगी, तता इस तरह आपको कुनूर घुमने के लिए काफी समय मिलेगा, कुनूर रेलवे स्टेशन या बस इस्टेंड से आप टेक्सी या रिक्षा द्वार आपनी ऑनलाइन बुक होटल में चेक इन करें, तता होटल में लंज़ करने के बाद, आप कुनूर के लोकल अट्रेक्शन देखने है टेक्सी या रिक्षा से निकल जाएं, आपको आपक और जे चर्च तता सेंड्स चर्च देखने जाईएगा. इसके बाद आप कुन्नूर में वेलिंग्टन गोल्फ कोर्स देखने जाईएगा. इसके बाद आप अपनी होटल में आकर डिनर करें तता रेस्ट करें. इस प्रकार आपकी इस ट्रिप का पांचवा दिन समाप्त होता है. अगले दिन अर्था छटे दिन आप सुबह जल्दी उठकर तयार हो जाएँ. होटल में ब्रेकफास्ट करने के बाद आप होटल के रिसेप्शन से आधे दिन के लिए टेक्सी कर लें. जो लगबग 1000 रुपे में बुक हो जाएगी. आप चाहें तो अपनी होटल से पेदल ही कुनूर बस स्टेंड आ जाएं. तथा आप महाँ से टेक्सी बुक कर लें. टेक्सी बुक करने के बाद आप सबसे पहले डॉल्फीन नोज व्यूपाइंट देखने जाएं. नीलगीरी पहाड़ियों का बहुत ही विहंगम द्रश दिखाई देता है. यहां से दिखाई देने वाले द्रश को शब्दों में बयान नहीं किया जा सकता है. आपको यहां तक पहुँचने के लिए थोड़ा पेदल भी चलना पड़ता है. क्योंकि आपकी टेक्सी की पार्किंग डॉल्फीन नोस वूपाइंट से कुछ दूर होती है. लेम्ज रॉक कुन्नूर का एक और प्रसित परेटक आकरशन है. लेम्ज रॉक परेटक स्थान डॉल्फीन नोस व्यूपाइंट के रास्ते में ही पढ़ता है. इसलिए आप इस tourist spot को भी देखनी जाएगा कुन्नूर से 8 km की दूरी पर इस्थित लेम्ज रॉक से परेटकों को कोईमबटूर के मेदानी भागों का शांदार नजारा दिखता है इस स्थान का नाम केप्टन लेम्ज के नाम पर रखा गया है जिन्नोंने इस स्थान तक पहुँचने के लिए रास्ता बनाया था लेम्ज रॉक देखने के बाद आप वापस कुन्नूर आ जाए तता किसी restaurant में lunch कर लें इसके बाद आप टेक्सी वाले को कह दें कि वह आपको कत्तेरी पार्क छोड़ दे इसके बाद आप वहाँ पहुचकर टेक्सी छोड़ दें तता कत्तेरी पार्क explore करें इसके बाद आप चाहें तो कुन्नूर में shopping भी कर सकते हैं shopping center जाने के लिए रिक्षा कर लें इसके बाद आप अपनी होटल आकर डिनर करें तता होटल से चेक आउट करें तता शाम की या रात की बस से अपने गरह नगर के लिए निकल जाएं कुनूर से ओवरनाइट कई बसें बेंगलोर, चन्ने अत्वा मेसूर के लिए चलती हैं इस प्रकार आपकी यह ट्रिप सुखद यादों के साथ संपन्न होती है अब हम इस यातरा से जुड़ी कुछ प्रमुक बातों पर चर्चा करते हैं यदि आप कुनूर के होटल में नहीं ठहरना चाहते हैं तो आप उटी से भी टेक्सी करके कुनूर घुमने आ सकते हैं परन्तु उसमें समस्य यह है कि आप कुनूर को अच्छे से एक्स्प्रोर नहीं कर पाएंगे तता बहुत भाग दोड़ हो जाएगी एवन टेक्सी का खर्चा भी बहुत बढ़ जाएगा उटी की तुलना में कुनूर के होटल बहुत सस्ते हैं तो दो दिन उटी की जगह कुनूर में रुकने से होटल के किराए में भी आपकी काफी बचत हो जाएगी यदि आपके साथ बच्चे ततब बुजुर्ग लोग हैं तो इस यात्रा में गर्म कपड़े हमेशा अपने साथ रखेगा क्योंकि यहां का मोसम काफी ठंडा होता है तथा जरासी लापरवाई से सर्दी तथा जुकाम हो सकता है इस यात्रा में चपल की जगह अच्छी क्वालिटी की जूते ही पहनिएगा क्योंकि कई जगा फिसलन भरी होती हैं तो जूते ज्यादा अच्छी गृप प्रदान करते हैं भोजन में भी साउथ इंडियन टच ही मिलेगा अर्थात नौर्थ इंडियन खाने जैसा स्वाद आपको यहां नहीं मिलेगा यदि आपके गृप में से किसी को घुटने में दर्द की शिकायत है तो उसे इस ट्रिप में थोड़ी दिक्कत होगी क्योंकि इस यात्रा में काफी पेदल चलना पड़ता है अब हम इस छे दिन की उटी कुन्नू ट्रिप के कुल खर्चे की बात करते हैं अब हम छे दिन की इस उटी कुन्नू ट्रिप के अधिक्तम कुल खर्च की बात करते हैं चार लोगों का आने जाने का ट्रेन तता बस का कुल किराया 7,000 रुपे चार लोगों का छे दिन का टेक्सी का कुल किराया लगबग 6,000 रुपे चार लोगों का 6 दिन का होटल का किराया लगबक 6,000 रुपे चार लोगों का 6 दिन का भोजन का खर्च 8,000 रुपे चार लोगों का 6 दिन का साइट सिंग तथा एक्टिविटी का खर्च 3,000 रुपे चार लोगों का उटी कुन्नूर में 6 दिन का अधिक्तम कुल खर्च 30,000 रुपे इसे हम 4 से डिवाइड करते हैं तो प्रतिविक्ति अधिक्तम कुल खर्च 7,500 रुपे आएगा इस प्रकार आप केवल 7,500 रुपे में शांदार तरीके से टेक्सी को शामिल करते हुए उटी कुन्नूर घुम सकते हैं यदि आप टेक्सी की जगए और्डो रिक्षा या शेर टेक्सी का इस्तेमाल करते हैं तो यात्रा खर्च और कम हो जाएगा तो अब इंतजार मत कीजिए जल्दी ही ऊटी तथा कुन्नूर घुमने का प्लान बनाईए यदि आपको हमारी जानकर सही तथा उप्योगी लगी हो तो प्लीज हमारी चैनल एक्स्प्लोर इंडिया विद विकास को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा थैंक्यू